खासकर विष्णु दयाल राम को और भानु प्रताप शाही को जो घूम घूम के प्रचार कर रहे हैं। कोई कह रहा था कि पलन नगर को, को हम जिला बना देंगे, बन गया क्या जिला? आप पूछिए उनसे कि जिला बना दिए भानु जी। उनके कार्यकर्ता और उनके जो नेता घूम रहे हैं उनको लाज और शर्म नहीं लग रही है। दयाल राम से पूछिए, जपला सीमेंट फैक्ट्री चालू हो गया, कितने लोगों को रोजगार दिया ये लोग?
नहीं तो वो तो बोल रहे हैं कि हम अब की बार चुनाव जीतेंगे तो फिर बनाएँगे।
कई बार, कई बार, नहीं नहीं कई बार बोलिएगा, कई बार।
दस साल दस साल तो हम जनता का सेवा कर
देश का प्रधानमंत्री आए थे पलामू में, पाँच साल पहले आप मंडल डैम का शिलान्यास करते हैं और बात करते हैं मंगलसूत्र पर कि मंगलसूत्र उतार देगा। तो मंडल डैम में इतना बड़ा प्रोजेक्ट था, उस पर आप उद्घाटन शिलान्यास नहीं किए।
नमस्कार दोस्तों, मैं ज्वाला कमलापुरी और आप देख रहे हैं झारखंड दृष्टि न्यूज। आज चुनावी चर्चा को लेकर हमारे बीच आम आदमी पार्टी के नेता मंटू पांडे जी हैं। उनसे मिलकर हम जानते हैं इस चुनाव में क्या मुद्दा है और क्या समस्याएँ हैं।
नमस्कार, आपके सभी दर्शकों को मेरा बहुत बहुत धन्यवाद।
तो आज इस आज जो चुनाव चल रहा है इसमें क्या मुद्दे हैं, क्या मुद्दे पर चुनाव चल रहे हैं? आज के समय में रोजगार, पलायन, बेरोजगारी सभी प्रकार की चीजें हैं, इस पर कोई चर्चा नहीं कर रहा है।
मुद्दा कौन है? मुद्दा कुछ मुद्दा नहीं है।
हम्म।
नरेंद्र मोदी आए थे प्रधानमंत्री, देश का प्रधानमंत्री आए थे पलामू में, पाँच साल पहले आप मंडल डैम का शिलान्यास करते हैं और बात करते हैं मंगलसूत्र पर कि मंगलसूत्र उतार देगा। मंडल डैम पर बात नहीं करते हैं। उनके कार्यकर्ता और उनके जो नेता घूम रहे हैं उनको लाज और शर्म नहीं लग रही है कि मंडल डैम में इतना बड़ा प्रोजेक्ट था, उस पर आप उद्घाटन शिलान्यास नहीं किए। बीफ कंपनी से ही लोग चंदा खाता है, बीफ कंपनी से चंदा खाता है, वो कहता है कि जय श्री राम बोलो, जय श्री राम के नाम पर बोलता है कि घर घर जाके वोट मांगो, उससे चंदा खा, का पैसा खाता है, दवाई कंपनी से चंदा खाता है। इन लोगों को इतना डर हो गया है कि सारे विपक्षी जो बोलते हैं उनको जेल में डाल के और चाहते हैं कि एक छत्र होकर चुनाव लड़े। तो ऐसे लोगों से मैं क्षेत्र की जनता से चाहूंगा कि दूर रहें, क्योंकि ये लोग रसातल में ले जाने में कोई कसर नहीं छोड़ रहे हैं और इनको शर्म आनी चाहिए, खासकर विष्णु दयाल राम को और भानु प्रताप शाही को जो घूम घूम के प्रचार कर रहे हैं। कोई कह रहा था कि पलन नगर को, को हम जिला बना देंगे, बन गया क्या जिला? आप पूछिए उनसे कि जिला बना दिए भानु जी। खाली लंबा लंबा फेंकने से नहीं होता है। विष्णु दयाल राम से पूछिए, जपला सीमेंट फैक्ट्री चालू हो गया, कितने लोगों को रोजगार दिया ये लोग?
नहीं तो वो तो बोल रहे हैं कि हम अब की बार चुनाव जीतेंगे तो फिर बनाएँगे।
कई बार, कई बार, नहीं नहीं कई बार बोलिएगा, कई बार।
दस साल दस साल तो हम जनता का सेवा करने में लगा दिए।
अरे आपके मोदी, मोदी जी 18 साल में विकास पैदा नहीं कर पाए। 18 साल में एक बच्चा हो जाता है ना वोट का मालिक। आप 10 साल, आपको और कितना मौका चाहिए? आप बूढ़ा सत्तर, नहीं नहीं सत्तर, भाज भाजपा वाला क्या कहता है कि 70 साल में रिटायर कर दो और लोगों को।
तो बोल रहे हैं कि अब की बार हमको चुनाव जिताइए, उसके बाद हम इसको
चौहत्तर साल का प्रधानमंत्री हो गया, अब मांग रहा है कि फिर से एक बार हमको दीजिए, मौका दीजिए। अब चार साल में अग्निवीर 18 साल का युवा अब इक्कीस साल में बेरोजगार हो जाएगा। यही नीति है आपकी।
इन लोगों, यहाँ के युवाओं को सोचना चाहिए कि हमको बेवकूफ़ बनाया जा रहा है भगवान के नाम पर, और चंदा खाता है ये लोग बीफ कंपनी से, जिससे गाय काटकर चंदा कंपनी बेची, उससे चंदा खाया ये लोग। अब कहता है कि जय श्री राम।
वो तो वो तो बोल रहे हैं कि हम किसानों को छः हजार हर साल दे रहे हैं, पाँच के जी राशन दे रहे हैं
कहत बाबूजी घर से दे रहे हैं का? वो बाबूजी घर से दे रहे हैं।
और बीमा स्वास्थ्य के लिए पाँच लाख रुपया हर साल है।
पाँच किलो राशन का मैंने कहाँ पाँच लाख रुपए आप स्वास्थ्य के लिए? सारा जो बीमा कार्ड जो करके हैं उस पर स्कैम चल रहा है, सारा लोग घोटालाबाजी कर रहा है। अगर चुनाव में अगर आज वोट मांग रहे हैं, दोबारा वोट मांग रहे हैं, विकास के नाम पर आप वोट मांगिए, सारा लोग आपको देगा।
वो तो बोल रहे हैं कि हम विकास किए, श्रीनगर पुल का शिलान्यास करके वहाँ पे काम भी चालू हो गया।
कहाँ विकास किए? अरे भैया आप कहाँ से सिला ने आप मंडल डैम में कै गो ईटा रखाया, मंडल डैम में कै गो ईटा रखा दिया, पाँच साल हो गया। प्रधानमंत्री को तो लाज शर्म लगना चाहिए कि जिस जगह से हम जा, कहाँ पानी का सवाल, कहाँ पानी, पानी आपको मिल गया?
बोल रहे हैं कि पानी पानी का सुविधा दे दिए हम, पानी पूरा पाइपलाइन बिछवा दिए हैं पूरा। नहीं मिला नहीं है, लेकिन पाइप पाइप तो लाइन तो चल रहा है पूरा।
पानी मिल गया? कहाँ पाइप, कहाँ पाइप बिछा है?
देखिए आप पूरा पलामू प्रमंडल में हर जगह चल रहा है।
नहीं नहीं, कहाँ पलामू? हमको तो नहीं दिख रहा, हमको नहीं दिख रहा है कहीं विकास हुआ है। ये लोग सिर्फ विकास का ढोंग रच रहा है, जनता को बेवकूफ बना रहा है। अगर विकास किया होता तो निश्चित तौर पर देश का प्रधानमंत्री आज 2022 में जिस समय शिलान्यास किए थे, एक आंकड़ा बता रहा था, 2023 में इसको 22-23 में मंडल डैम को उद्घाटन करना था। मंडल डैम का उद्घाटन करके नरेंद्र मोदी बोलते यहाँ से कि मैंने मंडल डैम बना दिया, आप हमको उस नाम पर वोट दे दो तो चलता। लेकिन आके क्या बोल रहे हैं, आपका मंगलसूत्र उतार देगा। अरे आज तक के भारत के इतिहास में किसी की हिम्मत नहीं हुई कि, कि किसी का मंगलसूत्र उतारने का। आप हिंदू मुस्लिम करके वोट तुष्टिकरण कर रहे हैं, आप वोट चाह रहे हैं, यही आपका काम बच गया। एक प्रधानमंत्री को विकास के नाम पर वोट मांगना चाहिए। आप मंडल डैम पर बात करते हैं तो मंगलसूत्र पर बात करते हैं,
वो तो बोल रहे हैं कि हम सबका साथ ले रहे हैं, सबका विकास कर रहे हैं।
किसी का विकास नहीं, वो आपका मात्र बाईस लोगों का विकास कर रहे हैं। वो पूरे देश में बाईस लोगों का, अडानी अंबानी जैसे उद्योगपति का ही विकास कर रहे हैं, उनसे चंदा खा रहे हैं। विपक्ष का नेता जो बोल रहा है उसको झूठ मूठ का जेल में डाल रहे हैं। इनका यही काम बच गया है। हेमंत सोरेन को डाल दिया, अरविंद केजरीवाल जी को डाल दिया, मनीष सिसोदिया जी को डाल, जेल में डाल दिया। वो भानु प्रताप शाही हमारे यहाँ बैठा हुआ विधायक, एक सौ तीस करोड़ का है ना उस पर आरोपी, उसको कहने जेल में डाल दिया। वो कहाँ लगा?
कि तो अभी आरोप उन पर लगा थोड़े है, अभी तो चल रहा है कोर्ट में, हाँ जांच चल रहा है।
अरे जांच चल रहा है उन लोग पर, नहीं नहीं, उन लोग पर क्या लगा था? आरोपे लगा था, जेल में डाल दिए। क्यों उठा के जेल में डाल दिया? अजीत पवार पर आप देश का प्रधानमंत्री, हमको तो बोलना नहीं चाहिए। देश का प्रधानमंत्री पंद्रह दिन पहले <coughs> बोलता है कि बहुत बड़ा घोटालाबाज है, और उसको पंद्रह दिन के बाद शामिल करके उसको चीफ मिनिस्टर, उप चीफ डिप्टी सीएम बना दिए। छगन भुजबल को शामिल कर लिए। बड़े बड़े घोटालेबाज आपके अंदर शामिल हो जाएं, वो आप सब साफ हैं।
अब बाकी जो अगर नेता अगर आपके खिलाफ बोल रहा है, समाज जनता की आवाज जो उठा रहा है वो बेकार है, उसको जेल में डालो। यही आपकी नीयत और नीति बन गई है। पूरा देश यह जान चुका है कि आप सिस्टम को, ईडी सीबीआई को गलत तरीके से इस्तेमाल कर रहे हैं। आने वाला वक्त यह निश्चित तौर पर, और ईश्वर है, भगवान श्री राम है, वह बताएंगे। इसलिए ये सब कहने की जरूरत नहीं, इन लोगों का कोई विकास नहीं है। विकास होता तो मंगलसूत्र और विभिन्न तरह के हिंदू मुस्लिम करके आप वोट नहीं मांगते। आप वोट मांगते कि मैंने काम किया है, हमको उस नाम पर वोट दीजिए। ये जो आज चौहत्तर पचहत्तर साल का विष्णु दयाल राम भी हो गए हैं, डीजीपी है, इनको फिर दोबारा चाहिए और दोबारा चाहिए। और अब की बार अगर वोट दे दिया और जीत गया तो फिर दर्शन नहीं करेंगे पाँच साल, ये भी बात हम बता दे रहे हैं। इसलिए मैं आपके माध्यम से अपील करना चाहूँगा कि देश की जनता सोच समझ कर वोट करे। संविधान ये लोग बदल देगा, अगला बार चुनाव होने नहीं जा रहा है, आपको बोलती बंद कर दिया जाएगा, आपकी मीडिया को भी रोक दिया जाएगा। हम जो बोल रहे हैं ना, हमारे ऊपर भी ब्लेम लग जाएगा, अगला बार चेंज कर देगा, कोई बोल नहीं पाएगा। ये लोग जो मर्जी अगर आ गया सत्ता में, जो मर्जी वह करेगा। इसलिए देश की जनता को सोच समझ कर चाहिए। अंबेडकर जी का बना हुआ संविधान कोई लोग बदलने की तैयारी में है और कुछ नहीं करेगा।